जो हाथरस में लगभग सौ से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हुई है, हम उनके परिवारों के प्रति, उनके सज्जनों के प्रति अपनी संवेदना जताते हैं और आशा करते हैं कि जो घायल है वो जल्द से जल्द उनका इलाज हो, वो स्वस्थ हो और हम सभी इस वक्त यूपी और हाथरस के लोगों के साथ उनके दुख के घड़ी में उनके साथ खड़े हैं। साथ ही दोस्तों, मैं ये भी कहना चाहूँगा कि कल हमने एक बहुत दुखद नज़ारा सदन के अंदर देखा। कांग्रेस पार्टी की मांग और विशेष रूप से आदरणीय राहुल गांधी जी की मांग ये थी कि इस 18वीं लोकसभा सत्र में राष्ट्रपति अभिभाषण पर मणिपुर के दोनों सांसद अपनी बात रखें। और ये बार-बार राहुल गांधी जी हमको कह रहे थे कि दोनों सांसदों को अपनी-अपनी बातों रखने का अवसर मिलना चाहिए, क्योंकि राहुल गांधी जी स्वयं मणिपुर गए हैं। उन्होंने मणिपुर में समाज के बीच में जो बंटवारा हुआ है देखा है, सिविल वॉर जैसे एक वातावरण वहां पे है और इसीलिए राहुल गांधी जी जानते थे कि अगर हमने एक पक्ष को आवाज रखने का अवसर दिया और दूसरे पक्ष को आवाज रखने का अवसर नहीं दिया तो बहुत गलत संदेश सदन से मणिपुर के लोगों को जाता है। ये बात राहुल गांधी जी बहुत खूबी से जानते थे और इसीलिए हमारे पहले जो सांसद है मणिपुर के, उन्होंने पहले दिन पर अपनी बात रखी, जो शहरी इलाका से आते हैं, इनर मणिपुर से आते हैं, इम्फाल से आते हैं। और कल हम चाहते थे जो हमारी पहाड़ी क्षेत्र जो है मणिपुर का, आउटर मणिपुर के जो सांसद है अल्फ्रेड, वो अपनी बात रखे। लेकिन अफसोस कि जहां पर हमारी संवेदना मणिपुर के साथ है, प्रधानमंत्री मोदी जी अपने सामने मणिपुर की व्यथा नहीं सुनना चाहते थे। हमारी मांग स्पष्ट थी कि हमें पता है कि प्रधानमंत्री मोदी जी को चार बजे आना है, उनको अपना भाषण देना है। हमारी मांग इतना ही था कि आप बस दो मिनट, दो मिनट आप हमारे मणिपुर के सांसद को अपनी व्यथा, अपना पक्ष और मणिपुर में शांति और अमन की एक याचना व्यक्त करने का एक अवसर दें। लेकिन अफसोस दो मिनट नहीं मिला और दो घंटे हमें सुनने पड़े प्रधानमंत्री को जिस पर उन्होंने वही पुराने एलिगेशन, वही पुराने आरोप, कभी चुटकुले, कभी मजाक, कभी तंज किया उन्होंने, राजनीति को एकदम निम्न स्तर तक लेके गए। और एक सांसद जो वहां पे चिल्ला रहा था, बोल रहा था कि मुझे बोलने दो, उनकी बात सुनने का धैर्य उनके पास नहीं था, सहानुभूति नहीं थी, दिल में जगह नहीं थी। और इसीलिए उस क्षण में हमारे उत्तर पूर्वांचल के सांसद, आपने देखा होगा कि उत्तर पूर्वांचल के सभी सांसद हम वेल में आ गए। मणिपुर के दो सांसद आए, मैं उनके साथ आया, फिर मेरे साथ नागालैंड के सांसद आए, मेरे साथ फिर मेघालय के सांसद आए, और हम सभी ने एक दूसरे का हाथ पकड़कर हमने इंसाफ की गुजार लगाई, हमने इंसाफ की गुजारिश की, न्याय की गुजारिश की। मणिपुर को न्याय दो, मणिपुर की आवाज सुनो। हम जो उत्तर पूर्वांचल के सारे सांसद हम आ गए। और उसके पश्चात मैं धन्यवाद करना चाहूंगा कि हमारे इंडिया अलायंस के सांसद देश के हर कोने से, उत्तर से लेके पश्चिम तक, पश्चिम से लेके दक्षिण तक, देश के हर कोने का इंडिया अलायंस का सांसद उत्तर पूर्वांचल के सांसदों के समर्थन में सब हम वेल में आके हम सभी ने नारा लगाया, मणिपुर भारत का एक हिस्सा है, मणिपुर में आज आग लगी हुई है, मणिपुर को न्याय दो, मणिपुर को इंसाफ दो। दो घंटे प्रधानमंत्री मोदी जी ने अपनी भाषण रखी, लेकिन एक बार भी मणिपुर का बात उन्होंने नहीं उठाया। अंत में बस उतना ही कहा कि अगर आपको समय नहीं मिला तो आपको पार्टी को पूछना चाहिए। हम पार्टी से क्यों पूछे, हम उनसे क्यों नहीं पूछे? क्या यह प्रधानमंत्री मोदी जी का बड़प्पन नहीं होता कि अगर वो बैठ जाते, अगर वो एक विरोधी सांसद को पानी का ग्लास दे सकते हैं, तो एक विरोधी सांसद जो मणिपुर से आता है उसकी दो मिनट की बात सुनने का धैर्य क्यों नहीं है उनके पास? बैठ जाते। और मैं कहता हूं कि अगर वो बैठते, बड़प्पन दिखाते और मणिपुर के सांसद को दो मिनट अपनी बात रखने देते, तो एक बहुत अच्छा संदेश प्रधानमंत्री की तरफ से आज उत्तर पूर्वांचल को जाता, मणिपुर को जाता। तो मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री मोदी जी सुनिश्चित यो, सोच से, योजना से मणिपुर को बार-बार अपना पीठ दिखा रहे। मोहन भागवत जी ने भी मणिपुर का नाम अर्ज किया, लेकिन मोहन भागवत जी की बात भी कल प्रधानमंत्री मोदी जी ने नहीं मानी, बड़प्पन नहीं दिखा पाए। और मुझे लगता था कि वो नहीं चाहते थे कि उनके सामने कोई मणिपुर का सांसद बोले, और इसीलिए प्रधानमंत्री मोदी वो अपने जिद पर अड़े रहे। दो घंटे तक वो मणिपुर का सांसद चिल्लाते रहा और मणि प्रधानमंत्री मोदी जी ने विभिन्न प्रकार के राजनीतिक आरोप और निम्न स्तर की राजनीतिक भाषा का प्रयोग किया। मुझे लगता है कि कल हमने एक ऐतिहासिक मौका हमने गंवाया, जब पूरा देश हम मणिपुर को एक संदेश देना चाहते हैं, चाहते थे। मैं दोबारा आभार प्रकट करता हूं Rahul Gandhi जी का, जो पहले दिन से संवेदनशील थे, पहले दिन से वो चाहते थे कि दोनों अपना पक्ष रखें। वो स्वयं खड़े होकर वो अध्यक्ष महोदय को गुजारिश कर रहे थे कि दोनों को अपना पक्ष रखने दे। और फिर मैं उत्तर पूर्वांचल के सांसदों को जो सब पहले वेल में आए और उसके पश्चात जो हमारे विभिन्न हमारे देश के सांसद जो आए और मणिपुर का हमने साथ दिया, मैं सबको आभार प्रकट करता हूं, क्योंकि अट-, हमने इंडिया अलायंस ने हमने एक संदेश दिया कि मणिपुर भारत का अंग है और मणिपुर में जो अत्याचार हुआ है महिलाओं पर, युवाओं पर, छात्रों पर, बुजुर्गों पर, वो उन अत्याचारों को हम भूले नहीं हैं और उनके हक की लड़ाई हम लड़ते रहेंगे। मैं बस इतना ही बात कहना चाहता था कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने कल बहुत ही एक निष्ठुर व्यवहार मणिपुर के प्रति दिखाया और बहुत अपने जिद पर अड़े रहे।